सो हलो गईस स्वागा तिब के हमारे चैनल में स्कुराम दभी स्पोर्स यहां पकुलता है फुटबॉल सेटेस है ट्रांसफनीज और ट्रांसफनीज रिमोस तो सुरुब करता है अच के वीडियो पहला किसी दे रहे कि तो सबसे पेहला बात करेते हिरो आइसल के बारे में तो आइसल में कल था मैच FC Goff वर्सिस मुंबच सेटी का एंड यह था सेमी फाइनल फर्स्ट लेग एंड यह मैच ड्राउ में एंड हुआ है बठा इसी गाज जीत सकता था यह मैच क्योंकि सुरुबात में एक पेनल्टी था जो कि पेनल्टी नहीं दिया गया एंड उसके और भी कुछ जगा पे और एक दो योलो कार्ट मिलना चाहिए था बड़ वो नहीं मिला दूसरे प्लेयर्स को तो रिफरिंग का क्वालिटी कल के मैच में बहुत कुछ ज्यादा अच्छा हुआ नहीं है कुछ कुछ दिशियंस बहुत अच्छे ले गए बट ज्यादा तर दिशियंस गलती हुए एंड कल का रिजल्ट कहीं न कहीं खराब रेफिरिंग के कारण थोड़ा सा एफेक्ट तो हुआ है शायद ये मैच FC को जीद भी सकता था बट एस बिकॉज ये मैच ड्रॉ में एंड हुआ है तो कल का मैच देखने में बहुत ज्यादा अच्छा लग सेवियर गामा ने जो गोल किया हुए कमाल का मतलब एक वर्ल्ड क्लास लेवल का फिनिश था किसे ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि उस पोजिशन से सेवियर गामा गोल कर देगा एंड हुगो बुमोस ने जो गोल किया है मुंबाई से रिफिक को कि वो भी एक में बोलू FC Goa के future matches में, क्योंकि Linda Dickuna ने अच्छा performance किया है, attack में, बट Siritan Fernandes ने, जैसा Siritan Fernandes का performance है, कि वो attack और defense दोनों ही बहुत ही जादा अच्छे से समाल सकते, Linda Dickuna का कल के match पर दिख रहा था कि attack में वो बहुत अच्छा है, बट defense में उतना अच्छे नहीं है, Linda Dickuna बटा, definitely उनको भी प्लेटाइम चाहिए, यह उनका second match था, एंड यह semi-final था, तो हम लोगों को यह भी ध्यान रखना परेगा, बटा, अब हर चीज second leg में आ चुका है, अभी के लिए तो score 2-2 है, साथ देखते हैं कि second leg में इसी goa performance कैसा रहता है, एंड वीडियो में आगे मेंने से पहले, मु ज्यादा easy है, आपको बस 11 प्लेयर्स को choose करना है from either of the two playing teams, आपको अपना खुद का team मनाना है, आप सब को पता है कि football पूरी दुनिया में कितना ज्यादा famous है, एंड पूरी दुनिया में यह sports खेला जाता है, चाहे वो England हो, Spain हो, Germany हो, एंड इवन इंडिया में भी यह बहुत ही ज्यादा लोगप्री है, एंड इस एप का जो best part है वो यह है कि आप fantasy football में भी participate कर सकते हो, किसी भी competition में घर बैठे बैठे, और इंडियन football league के लिए इनके पास 4 ताइम से लेके 8 ताइम से लेके 8 ताइम से चल रहा है, जहापे आप 4 गुना से लेके 8 गुना तक जीत सकत about my 11 circle की आपके जितने भी winning से वो directly credit हो जाएंगे आपके account में and यह बहुत ही ज्यादा secure है and यह कुछ winner से जिनने my 11 circle खेल के करोर पती बने, सब किस बात का वेट कर रहे हो, download करो यह app, link आपको description में नीचे मिल जाएगा and make your team on my 11 circle and also आपको 1500 रुपे का एक bonus मिलेगा अपने प responsibility and at your own risk. सब्सक्राइब बात करते हैं आज के मैच के बाड़े में तो आज का जो मैच होग है एक बहुत ही ज्यादा काटे का मैच हो सकता है क्यूंकि North East का recent performance बहुत जादा अच्छा है, Khalid Jamil Kandar and ATK Mon Bagan का last 2 matches का performance बहुत जादा average रहा है, मुझा उतना अच्छा नहीं रहा ह ATK Mon Bagan का performance and इस मैच में संदेश जिंगान खेलेंगे या ने इसके उपर तक बहुत बारा question है क्यूंकि मुझे लगता नहीं कि संदेश जिंगान 100% fit है and Tiri का performance भी बहुत जादा खराब है तो defense में ATK Mon Bagan का का काफी सारा problem है and attack में आपको बस Roy Krishna को काफी हद तक tight marking में रखना पड़ता है क्योंकि अगर हम लोग ATK Mon Bagan से Roy Krishna को निकाल दे तो ATK Mon Bagan का team काफी ज्यादा shaky पर जाएगा क्योंकि इस season में ATK Mon Bagan का सबसे ज्यादा assist Roy Krishna ने दिया है सबसे ज्यादा goal Roy Krishna ने किया है तो एक player बहुत ज्यादा workload ले रहा है बढ़ा मैं यह नहीं बोल रहा कि दूस Fredericko Gallego को North East निकाल दे तो North East का भी attack काफी ज्यादा weak तो नहीं बोलूँगा बट effect तो पढ़ता है team में क्योंकि creativity का कमी दिख जाते है क्योंकि Fredericko Gallego बहुत ज्यादा creative player है इसको लेके कोई question नहीं उटा सकता तो हम मेरे साब से काफी ज्यादा equal match होने का chances है and as because first leg इसके बाद leg होगा तो दोनोई team try करेगा कि इस leg में ज्यादा goal ना concede किया जाए बट अगर एक दो goal से वो यह leg जित सकते तो next leg में definitely हलका सा advantage रहता है सथ दिखते क्या होता है तो लक्षी दार अबरा Mumbai sirasi के तरफ से तो Mumbai sirasi ने कमाल का offer दिया है ब्राइट अनो बखारे को मतलब बहुती ज्यादा बढ़िया offer मिला है ब्राइट अनो बखारे को and definitely ब्राइट अनो बखारे Mumbai sirasi में जा सकते बट मुझे नहीं लगता personally मुझे नहीं लगता कि ब्राइट अनो बखारे Mumbai sirasi में जाएंगे बठा Mumbai sirasi को अगर कोई player चाहिए तो वह बहुत extreme तब जा सकता है last season हम लोगों ने देखा है कि जब सबने बोल दिया था कि नहीं Hugo Boomos Mumbai sirasi में नहीं जाएंगे तब भी Mumbai sirasi ने release clause दे कि Hugo Boomos को अपने team में शामिल करवा है बठा उसमें player भी correct है East Bengal के साथ वो खतम हो चुका है मैं जब खतम हो जाएगा में में तो इसी के वैसे ब्राइटन और बखारे Mumbai sirasi में जा सकते है and as because Mumbai sirasi का जो financial condition है वो बहुत जादा अच्छा है बहुत जादा strong ही क्यूंकि city group का backing है Mumbai sirasi के पास तो definitely ये deal हो सकता है बट अभी बस एक offer मिला है ब्राइटन और बखारे को कुछ भी जादा decision नहीं लिया गया है and मुझे नहीं लगता कि कोई proper बात भी हुआ है ब्राइटन और बखारे के agent के साथ Mumbai sirasi के management का so अभी के लिए तो ये बहुत initial stages में है and अगर इससे related further कोई update आएगा in future तो आपको question में मिल जाएगा so next युदर कुछ हमनों को देखने को मिला नहीं and थोड़ा सा overrated में बोलूँगा but definitely मैं बस उनको इस season के ISL के performance के उपर judge कर रहा हूँ and मैं यह नहीं बोला कि overall वो बहुत overrated प्यार है नहीं पास्ट का performance अच्छा है but current performance ही matter करता है न ISL में तो वो उनका उतना अच्छा नहीं था and इसके वैसे वो Wellington Phoenix में वापस जा चुके and यह को loan deal नहीं था उनका contract UDSC के साथ खतम हो चुका था and इसके वैसे वो फिर से Wellington Phoenix के साथ एक contract सायंकिए उन्होंने तीन से चार महिने का तो basically जब तक A-League खतम नहीं होता तब तक वो A-League में खेलेंगे and उसके बाद फिर से वो free agent बन जाएंगे और फिर कोई भी दूसरे A-League के club में जा सकते वो तो अभी नहीं पता बढ़ा मेरी साथ से उसे सी कोई दूसरा नया defender को ही लाएगा अपने team में साथ देखते क्या होता है अबर इस्ट पिंगॉल के तरह से तो इस्ट पिंगॉल दो नए Indian players के उपर interested है क्योंकि इस साल इस्ट पिंगॉल का जो Indian side था वो बहुत जादा weak था और वो दो ने इंडिन प्यायर से तेलम सुरंजित सिंग एंड सौंगपु सिंग सिथ, तो तेलम सुरंजित सिंग एंड में सुरंजित सिंग ही बोलता हूँ, तो सुरंजित सिंग एक central defensive midfield position के प्लेयर है, उनका age 21, वो round glass पंजाब एसीखाओ के खेलते हैं, और इस साल iLeague मे साथ मैच खेला है, और उनका performance ठीक ठाक है, उनको जितना जादा मौका मिलेगा, उनका performance और भी जादा इंप्रूफ होगा, और सुरंजित सिंग एक्चिली East Bengal के अंडर 18 टीम के प्लेयर रह चुके, तो definitely वो East Bengal में आ सकते हैं, अभी बस East Bengal interested है, सुरंजित सिंग के ऊपर, अ बोलूँगा, अगर हम लोग सिर्फ individual brilliancy का बात करें, तो definitely सुरंगपू सिंगसित बहुत सारे positions में खेल सकते हैं, East Bengal में इनके आने के chances सबसे जादा है, बट मुझे लगता है ये इन दोनों ही players का signing हो जाएगा, बठा सुरंगपू सिंगसित का contract नेरोका के साथ 2022 के में तक तो अगर East Bengal को सुंपू सिंगसित का signing complete करना है, तो उनको एक transfer fee देना पड़ेगा नेरोका को, या फिर अगर नेरोका के साथ सुंपू सिंगसित का contract terminate होता है, बट वो अलग बाते बट मुझे लगते कहीं न कहीं, अगर सुंपू सिंगसित East Bengal में आते तो East Bengal को एक transfer fee देना match, क्योंकि currently Brian Munich No.1 position में है and Borussia Dortmund No.5 position में है and ये एक derby है, Bundesliga का derby हम लोग बोल सकते, Brian Munich vs Borussia Dortmund and Borussia Dortmund का recent performance है वो बहुत ज़्यादा अच्छा है, basically Haaland and Sancho के उपर बहुत ज़्यादा depend करता है Borussia Dortmund का performance and Brian Munich बहुत ज़्यादा attacking खेलता है, यह हम सब को पता है, but tough तो definitely होगा Borussia Dort अगर Red Bull Leipzig को No.1 position में जाना है, तो उनको expect करना होगा कि Borussia Dortmund यह मैं जीते या फिर at least एक draw करे, so tough तो है Borussia Dortmund के लिए यह मैं जीतना, क्योंकि Brian Munich का recent performance है, वो बहुत ज़्यादा aggressive है, मैं बोलूँगा, so अगर गलती से भी Brian Munich एक दो गोल कंसिट कर भी जाते, तो वो 3-4 गो अगरे Serie A के तरह से, तो Serie A में आज मैच है, Juventus vs Lazio, एक बहुत ही जादा interesting match, क्यों currently Juventus 3rd position में है, and Lazio 7th position में है, and Lazio का जो form है, वो थोड़ा सा degrade हुआ है last 2 matches में, वादब जब से Lazio ने Brian Munich के against में मैच खिला थे UEFA Champions League में, वो 4-1 से हाड़े थे, उसके बाद उनने एक Serie A का भी उनने मैच खिला, जहां पर उनका performance बहुत जादा average लग रहा था, बहुत जादा demotivated लग रहा था, and इसलिए मेरे साब से Juventus के लिए में, जितना easy तो होगा बठा, कुछ बोला नहीं जा सकता, कोई भी team को इस साल में, Serie A में हलके में नहीं लूँगा, क्योंकि हर team का performance कही ना कही बहुत जादा अच्छा है, बहुत जादा impressive, at least वो लोग ट्राई कर रहे, बटा बस Lazio का, last 2 match का performance बहुत कुछ जादा अच्छा रहा नहीं है, but उससे पहले का performance काफी जादा अच्छा रहा है, so definitely देखने लाहे होई कि है मच कौन जितता है, Juventus, या फिर Lazio, so actually सब्सक्राइबर, PSG के तरफ से, PSG वो इंट्रेस्टेट है Benjamin Mendy के उपर, तो Benjamin Mendy जो कि Manchester City के player है, उनका age 26, वो एक left-back position के player है, and mainly Benjamin Mendy बहुत जादा injury-prone player है, and जादा टाइम वो bench में है, या फिर injured ही होते, and इसी के वैसे, Manchester City ने भी है decide कि उनको France में है, वो बहुत वापस ब अच्छा है, so definitely Benjamin Mendy PSG में आ सकते है, क्योंकि Manchester City मुझे नहीं लगता कि Benjamin Mendy को और रखेंगे, क्योंकि जब से Benjamin Mendy Manchester City में आये है, वो तब से जादा time injured ही है, so देखते है कि क्या Benjamin Mendy PSG में आते हैं नहीं, so बस guys, आज को इतना है, and definitely my 11th circle app को check out कर ना मत बुला, description में and pinned comment मैपको जैने Instagram पर follow करना Instagram का link आपको description में मिल जाएगा, तो तक रोच इस वीडियो, मैं मिल तो ने वीडियो के साथ, तब तक लिए, भाई!